डिज़ाइन मैं बिगिनर्स के लिए बना रही हूँ, इसके लिए कॉटन thread यूज़ किया है मैंने। और इसमें पिकॉट स्टिच बनाने नहीं आता है बिगिनर्स को, तो हम विदाउट पिकॉट स्टिच बनाकर सेम वैसे ही डिज़ाइन क्रिएट करना सिखाएंगे। ये बारीक lace डिज़ाइन है। सबसे पहले इसके लिए thread अटैच करेंगे इस तरह से, एक स्मॉल स्पेस बनाएंगे यहाँ राइट साइड में रखते हुए thread को। ये स्पेस बनने के बाद सेम स्पेस में needle को इंसर्ट करेंगे इस तरह से और टू टर्न्स लगाएंगे इस तरह से। टू टर्न्स का बुलियन स्टिच बनाएंगे इस पे इस तरह से और धागे को इस तरह से निकाल देंगे। और इसके बाद फिर से इस साइड रखेंगे हम, सेम स्पेस में needle को इंसर्ट किए और इस तरह से चेन स्टिच बना देंगे एक सिंगल। तो ये वन, इसका बारीक जो है Needle Lace की वन स्टिच कंप्लीट हो गई है। फिर से हम सेकेंड स्टिच बनाएंगे, सिंगल स्टिच। अब ये सेम स्पेस में ही काम करना है जहाँ पर हमने ये स्टिच को बनाया है। वन टू, वन टू, सिर्फ टू ही टर्न लेना है क्योंकि इसे बारीक बना रहे हैं हम इस तरह से। और एक बटन होल स्टिच इस तरह से हम सिंगल बनाएंगे। तो ये सेकेंड स्टिच बन गई है। ये मोती की तरह lace बनती है, पर्ल की तरह। तो फिर से, फिर से हमें थोड़े से ही डिस्टेंस पे जाना है इस तरह से। ये thread को अटैच किया, सिंगल स्टिच बनाया। अब जो स्टिच हमने ये लिया है इसी में ही जाना है और कंटिन्यूएशन में ऐसे ही बनाएंगे, टू टर्न लेके और फिर एक सिंगल बटन होल स्टिच बनाएंगे बस। तो ये इसी तरह बनाई जाती है। तो इसे इसी तरह कंटिन्यू करते हुए ये beautiful डिज़ाइन को हम कंप्लीट करेंगे। सेम डिस्टेंस रखने की ट्राई करें और कम कम डिस्टेंस रखें, ज़्यादा गैप नहीं रखें। तो इसी तरह बनाते हुए ये डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे।